Welcome friend, मैं भी आर चंचल आप लोग को स्वागत करता हूं। फ्रेंड, आज साइंस स्पेशल वन थाउजेंड महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी सीरीज में जो है आज लेसन नंबर टू देखेंगे। तो देखते हैं आज के पहला प्रश्न, इसको जूम कर लेता हूँ। तो फ्रेंड, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित युग्मों में से किन भौतिक राशियों के समान विमीय सूत्र नहीं है, पूछ रहा है। ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन पर अच्छा से ध्यान देना है कि समान नहीं है। बीमा कहने का मतलब है कि जिसका इकाई जो है समान होगा उसका बीमा भी समान होगा, तब आप इस पर ध्यान दीजिएगा। तो देखिए, बल और दाब, बल और दाब, बल बराबर क्या होता है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, बल बराबर होता है एम ए, यानी एम का होता है द्रव्यमान और ए त्वरण होता है। और दाब, दाब यानी कि प्रेशर, अगर पी से डिनोट किया जाए तो पी बराबर क्या हो जाएगा, यानी पी आर प्रेशर से कहा जाए तो प्रेशर बराबर होता है बल बटा यानी कि फोर्स बटा एरिया, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका न्यूटन और यहाँ पे मीटर स्क्वायर, ठीक है, इसका न्यूटन मीटर स्क्वायर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, ये इसका न्यूटन होता है। तो आप पहला तो यहीं पकड़ा गया कि इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा ए, जिसका जो है समान बीमा सूत्र नहीं होगा। यानी कि बीमा सूत्र कहा जाता है, इसको निकाला जाता है कि यदि यहाँ पे देखिए, यहाँ बल का निकालते हैं कि यहाँ पे क्या होता है, द्रव्यमान है, देखिए बल का, बल का निकालते हैं एम और ए होता है। अब देखिए एम तो द्रव्यमान हो गया, फंडामेंटल इकाई यूनिट में जो है इसको तोड़ दीजिए, ठीक है। और ए बराबर क्या होता है, वी बाई टी, ठीक है। और भी बराबर क्या होता है, फिर देखिए एम तो एम रहेगा, भी बराबर क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, एस बटा टी, तो नीचे क्या हो जाएगा, टी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसको आप बीमा लिख सकते हैं, एम का क्या होता है, बड़ा एम लिखा जाता है, और एस क्या है, दूरी या डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, जिसको आप मीटर में मेजर करते हैं, तो उसको लिखा जाता है एल से। और नीचे देखिए इसको ऊपर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, टी माइनस टू, ठीक है। तो इस प्रकार और यदि इसे जो है कोष्ठ के द्वारा घेर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, विमीय सूत्र हो जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से तो यह आप निकाल कर समझ लीजिएगा कि यदि अगर इकाई समान होगा, इकाई जो है किसी भी जो है चीज़ का इकाई अगर समान होता है तो उसका बीमे सूत्र भी समान होगा या बीमा भी समान होगा। तो यहाँ क्या है, ए का जो है ऑप्शन का वो समान नहीं है। अब देखिए कार्य ऊर्जा, इस इन लोग का भी चेक कर लेते हैं। कार्य या ऊर्जा, कार्य या ऊर्जा तो दोनों का क्या होता है, मात्रक जूल ही होता है, तो इसलिए इसका बीमा भी समान होगा। अब देखिए आवेग और संवेग, आवेग और संवेग का भी जो है मात्रक जो है किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड ही होता है, ठीक है। यानी कि आप संवेग को क्या से डिनोट करते हैं, एम भी, ठीक है। और इम्पल्स जे को भी आपका जो है क्या है, संवेग का जो है अंतर ही आवेग कहलाता है। तो इसको भी संवेग परिवर्तन की दर को ही क्या कहते हैं, आवेग कहते हैं। संवेग में परिवर्तन को आवेग कहते हैं, ठीक है। तो इसलिए जो है दोनों का क्या होगा, सेम होगा। और भार और बल, देखिए भार वेट बराबर क्या होता है, एम जी, ठीक है। और हमारा फोर्स बराबर क्या होता है, एम ए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे भी क्या होता है, एम जी क्या होता है, द्रव्यमान और त्वरण, यहाँ भी द्रव्यमान और त्वरण, इसलिए दोनों का क्या होता है, इकाई भी समान होता है लगभग। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो कि निम्न में से कौन एक अदिश राशि है। देखिए सदिश और अदिश, सदिश राशि वैसी राशि होती है जिसमें जो है दिशा और परिमाण दोनों होता है, लेकिन अदिश राशि में सिर्फ क्या होता है, परिमाण होता है और दिशा नहीं होता है। परिमाण कहने का मतलब होता है कि जैसे कि सिर्फ क्या होता है, जैसे कि दो लिख दिए तो क्या हो गया परिमाण, लेकिन इसमें कुछ हमारा जो है दिशा नहीं दिया हुआ है कि किस डायरेक्शन में है, ठीक है। तो उसको कहते हैं, तो इसको कहते हैं क्या है, एक अदिश है, ठीक है। यानी कि दो मीटर अगर कुछ भी रहे तो जैसे कि लंबाई हम लोग कहेंगे तो क्या हो जाएगा, अदिश राशि हो जाएगा। समय क्या हो जाएगा, सेकंड, तो इस समय को हम लोग क्या लिखते हैं, दो सेकंड चार सेकंड, तो इसको में हम लोग दिशा नहीं दर्शाते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या होता है, यहाँ हमारा संवेग सॉरी अदिश राशि हो जाएगा। अब देखिए बल आघूर्ण, बल आघूर्ण भी एक क्या है, सदिश राशि है, और संवेग, संवेग भी एक क्या है, एक सदिश राशि है, जिसमें कि क्या होता है, दिशा को दर्शाया जाता है, ठीक है। देखिए संवेग बराबर क्या होता है, एम और भी, ठीक है। तो भी क्या है, एक सदिश राशि है, यानी भी क्या होता है, वेलोसिटी यानी वेग, वेग जिस दिशा में होता है उस दिशा में हमारा संवेग भी लगता है, ठीक है। बल आघूर्ण, बल आघूर्ण बराबर होता है बल गुने बल बाहु, ठीक है। तो क्या होता है, ये भी एक सदिश राशि होता है जो कि दिशा के साथ मेजर किया जाता है, तो इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ऊर्जा। ऊर्जा एक क्या है, अदिश राशि है, ठीक है, जिसका मात्रक हम लोग क्या होता है, जूल।
नेक्स्ट देखेंगे कि निम्न में से कौन एक सदिश राशि है। तो अभी हमने बताया था कि सदिश राशि में क्या होता है, दिशा और परिमाण दोनों होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे द्रव्यमान, द्रव्यमान जैसे कि हम लोग कैसे लिखते हैं, आ, दो के जी, ठीक है, दो ग्राम, चार ग्राम, पाँच ग्राम, इस तरह से लिखते हैं। समय को दो सेकंड, चार सेकंड, लंबाई को दो मीटर, चार मीटर, ठीक है। तो इसमें क्या है, इसमें दिशा नहीं है, सिर्फ क्या है, परिमाण है। तो इसलिए क्या होता है, यह अदिश राशि है और ये क्या है, सिर्फ सदिश राशि है। वेग, वेग बराबर क्या होता है आपको डिस्प्लेसमेंट एस वाई टी होता है, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट देखिए चाल, यहाँ वेग क्या होता है, एक सदिश राशि है, लेकिन चाल, चाल जो होता है हमारा एक अदिश राशि होता है। चाल बराबर होता है दूरी बटा समय, ठीक है। तो दूरी में कोई भी डायरेक्शन का कोई महत्व नहीं है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट में यानी कि विस्थापन में आपको दिशा का होना जरूरी है। इस, इसलिए वेग क्या हो जाता है, सदिश राशि, और चाल क्या हो जाता है, अदिश राशि। नेक्स्ट देखते हैं question number four. Question number four है कि पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है। अब देखिए वेग और संवेग कह रहा है, तो सॉरी संवेग ऊपर लिख दिए, इसको मोमेंटम पी से और वेग को भी से, ठीक है। तो पी बराबर क्या होता है, तो एम भी, और वेग क्या होता है, भी, तो भी से भी कैंसिल हो जाएगा, तो हमारा क्या बचेगा, सिर्फ एम। एम को क्या कहते हैं, द्रव्यमान, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा सी, द्रव्यमान। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव कि शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तु की होता है समान त्वरण होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे कि जब दो केजी वाले द्रव्यमान पर पाँच न्यूटन का बल लगाया जाता है तो उत्पन्न होने वाला त्वरण होगा, ठीक है। तो कितना होगा, इसको थोड़ा सा इधर कर देते हैं, कितना होगा हमारा, तो देखिए हम लोग बल बराबर क्या जानते हैं, बल बराबर एफ ए जानते हैं, सॉरी एम ए जानते हैं। तो ये कितना होता है, एम क्या होता है, द्रव्यमान, द्रव्यमान कितना दिया हुआ है, दो, और ए हमारा निकालना है तो एक को छोड़ देंगे, और एफ कितना दिया हुआ है, पाँच न्यूटन। तो देखिए ये तो कट जाएगा टू पॉइंट फाइव, ठीक है। तो हमारा ए बराबर कितना निकल के आ गया फ्रेंड, टू पॉइंट फाइव, ए बराबर हमारा निकल के आ गया टू पॉइंट फाइव मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, क्योंकि ये त्वरण है, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number A two point five metre प्रति सेकंड स्क्वायर। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन कि किसी भी स्थिर या गतिशील वस्तु की स्थिति और दिशा में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होता है जब तक कि उस पर बाह्य बल सक्रिय न हो। यह कथन है। तो यह कथन किसका है? न्यूटन के प्रथम गति के नियम या न्यूटन के द्वितीय गति के नियम या तृतीय गति के नियम या गैलीलियो की गति के नियम। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, न्यूटन के प्रथम गति के नियम। ठीक है, न्यूटन के प्रथम गति के नियम अनुसार जो है कहा जाता है कि कोई भी वस्तु गतिशील या स्थिर तब तक रहेगा जब तक उस पर कोई बाह्य बल नहीं लगाया जाता है। और न्यूटन के द्वितीय गति के नियम के अनुसार जो है बाह्य बल कितना लगता है उसका जो है मात्रा एक निकलता है, यानी कि कितना बल यानी कि इसको कहा जाए कि बाह्य बल का जो है व्यंजक प्राप्त होता है, यानी बल का व्यंजक प्राप्त होता है द्वितीय द्वितीय गति नियम से। और तृतीय गति के से जो है क्या होता है, किसी भी वस्तु पर जो है क्रिया और प्रतिक्रिया जो है का जो है बल का मान जो है समान होता है, यानी कोई भी वस्तु जो है एक दूसरे वस्तु पर जितना बल लगाएगा तो वो भी वस्तु उस वस्तु पर उतना ही बल लगाएगा। ठीक है, यानी क्रिया प्रतिक्रिया दोनों जो है समान होता है। नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड, करता है ऊर्जा संरक्षण, बर्नौली प्रमेय या अवोगाद्रो परिकल्पना या संवेग संरक्षण। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संवेग संरक्षण। रॉकेट हमारा जो है संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है। आप लोग जानते होंगे कि संवेग बराबर क्या होता है, एम वी, यानी कि हमारा एम वी का मान जो होता है ये हमेशा एम वी बराबर के, यानी कि हमेशा क्या होगा, अचर होता है, यानी कि कभी नहीं बदलता है, यानी कि एम वन वी वन बराबर एम टू we to, ये क्या होता है हमेशा इस डायरेक्शन में होते रहता है। तो इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन कि अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वरोही के गिरने की आशंका का कारण है। देखिए अश्वरोही जो है क्यों गिरता है? देखिए न्यूटन के प्रथम गति को जड़त्व के नियम भी कहा जाता है, क्योंकि जो है न्यूटन के प्रथम गति क्या जानते हैं कि कोई भी वस्तु स्थिर या गतिशील जो है तब तक रहता है जब तक कि उस पर बाह्य बल न लगाया जाए। ठीक है, तो अब देखिए कोई भी वस्तु क्या है, है अश्व पे जड़त्व में जो है उसका स्थिर जड़त्व है। ठीक है, अब जो है यानी कि विश्रामावस्था में है, अब जब चलना प्रारंभ करता है तो क्या होता है, गतिशील अवस्था में आ जाता है, तो वह विश्राम जड़त्व जो है क्या होता है, टूटता है, तो वहाँ पर क्या होगा, एकाएक गिरने की आशंका होता है। इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, विश्राम जड़त्व के कारण वह जो है गिरने का आशंका होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन कि क्रिकेट का खिलाड़ी तेजी से आते हुए बॉल को क्या क्यों अपने हाथ को पीछे खींच खींच कर पकड़ता है? हमारा ऑप्शन है ताकि बॉल विश्राम की स्थिति में आ सके, बी ताकि बॉल त्वरित स्थिति में आ सके, या हो सकता है उससे कम बल लगाने की आवश्यकता हो, या हो सकता है उससे अधिक बल लगाने की आवश्यकता हो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ताकि बॉल विश्राम की स्थिति में आ सके। देखिए न्यूटन के गति का तीसरा नियम जो है क्या है कि कोई भी वस्तु जितना बल लगाएगा उतना जो है उस वस्तु पर दूसरा वस्तु जो है बल लगाता है। तो इसलिए यदि वह गेंद क्या है गति की अवस्था में आ रहा है तो अपने हाथ को भी क्या है जितना गति से आ रहा है उतना गति से इसको क्या है हम हमारा हाथ भी गति लगाएगा। अगर नहीं अपना हाथ पीछे खींचेंगे तो हमारा हाथ भी क्या है आ, उतनी ही गति दे देगा बॉल को, तो क्या होगा कैच छूट जाएगा, यानी कि बॉल को नहीं पकड़ पाएंगे। इसलिए जो है विश्राम स्थिति में लाने के लिए जो है क्या है अपने हाथ को पीछे, यानी क्रिकेट खिलाड़ी क्या करता है अपने हाथ को पीछे करता है ताकि बॉल विश्रामी स्थिति में आ सके। इसलिए राइट आंसर हो जाएगा विश्रामी स्थिति में आने के लिए। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thank you.